हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मै चैनल, आज हम मठरी बनाने वाले हैं, याने की नमकीन, कुरकुरे और खस्ता बिस्किट बनाने वाले हैं, इसके लिए मैंने एक कटोरी रवा लिया है, और एक कटोरी ही गेहू काटा यहां हमें लेना है, इसके साथ हैं, यहां आधा चमच जीरा लिया हुआ है मैंने, और आधा चमची अजवाइन हमें डाल देनी हैं, एक कटोरी रवाईया आटे की हिसाब से, आधा चमच नमक परियापत रहता है, तो इसलिए दो कटोरी के लिए, हां मैंने दो बार आधा आधा चमच नमक डाला है, और यह छोटी सी कटोरी भर जो मोयन के लिए है, इससे काफी खसता बनेंगे, अब हमें पानी डालना है, पानी बिलकुल थोड़ा सा डालना है हमें, ताकि आटा कड़ा रहे, हमें बहुत पतला नहीं करना है इस आटे को, और फिर आखिर में थोड़ा सा तेल डालकर इसे मसल लेना है, यह इतना कड़ हमारा, इतना कड़ा होना चाहिए ताकि खसता पन और कुरकुरा पन लाइए, अब हमें इसे बेल लेना है, क्योंकि इसमे रवा डला हूआ होता है, इसलिए इसकी किनारी फटती है, इस तरह कतोरी चाहें उसाकर में कट कर सकते हैं यहां मैंने कटोरी से कट किया है और यह पूरी फूले नहीं इसका खस्ता पन और कुरकुरा पन और भी बढ़ाने के लिए काटा चमच से हमें इस तरह कर लेना है इसमें चुबो देना है और इससे एक डिजाइन भी आ जाती है जो बहुत ही अच्छी दिखती है अब हमें सारी पूरी इस तरह से पहले तयार कर लेनी है इसके बाद बिल्कुल धीमियाच पर हमें इसे तलना है इस तरह हमें तेल में डाल देनी है पूरी यह पहले तो नीचे रहेंगी तेल के जैसे ही हम डालते है इसके बाद सारी पूरी यह थोड़ी ही देर में उपर आ जाती है जैसे ही पूरी यह उपर आ गई कि हमें इसे पल्टा देना होता है इस सारी पूरी यह उपर आ चुकी है अब थोड़ी देर के बाद हमें इसे पल्टा देना है सारी पूरियों को एक एक करके धीरे धीरे हमें पल्टा देना है इसे आप तेल या घी किसी में भी तल सकते हैं और जब तक ये पूरियां उपर हैं समझो कच्ची है जैसे ही ये पूरियां वापस तले में बैठ जाए याने ये पूरियां पक चुके हैं लेकिन हमें बस इतना ध्यान रखना है कि इसे हमें बिलकुल ही धीमी आज़ पर ही तलना है अब ये सारी पूरिया नीचे बैठ चुकी है यानि ये पक गई है अच्छी तरह से अब ये दो पूरियां हम निकाल लेंगे इसे तरह सारी पूरियां हमें तयार कर लेनी है तो ये खस्ता, कुरकुरी और टेस्टी मठरी तयार हो चुके है आप इसे बनाईए, खाईए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए झाला को सब्सक्राइब कीजिए